Hello welcome to tube Mantra. मेरा नाम है अमरेंद्र कुमार। सो गाइस, आपको यूट्यूब पर काम करते हुए कई साल कई महीने हो चुके हैं और अभी तक से आपके वीडियो पर 10, 20 या 50, 60 व्यूज़ आते हैं तो आप पक्का डीमोटिवेट हो जाते होंगे। डीमोटिवेट इसलिए हो जाते होंगे कि यार मेरे वीडियो पर व्यूज़ नहीं आते हैं और सेम टू सेम आप ही की तरह जो दूसरा क्रिएटर वीडियो क्रिएट करता है उसके वीडियो पर व्यूज़ आते हैं, तो उस समय आप डीमोटिवेट हो जाते होंगे। और जब वीडियो पर व्यूज़ नहीं आता है ना, दिमाग पर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और इस स्टेज में बहुत सारे क्रिएटर यूट्यूब छोड़ देते हैं और आपके वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ रहा होगा तो आप भी यही सोचते हो कि यार हमसे अब यूट्यूब नहीं होने वाला है, हमें भी यूट्यूब को छोड़ देना चाहिए। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि हमारे वीडियो पर व्यूज़ नहीं आता है, हम किस तरीके से व्यूज़ लाएँ, तो इस चीज़ का आप टेंशन छोड़ दीजिए। इस वीडियो में आपको एक ऐसा तरीका बताऊँगा, कुछ ऐसा टिप्स देने वाला हूँ जिससे आप अपने वीडियो पर अपने चैनल पर फॉलो करते हैं, अप्लाई करते हैं तो आपके वीडियो पर कम व्यूज आने वाली समस्या सॉल्व हो जाएगी। आप अपने वीडियो पर व्यूज ला सकते हैं। 50-60 व्यूज वाली जो समस्या है इसे आप दूर कर सकते हैं। तो इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखना होगा और जो मैं तरीका बता रहा हूँ उसे आपको अपने वीडियो में अपने चैनल पर फॉलो करना होगा। तो इस वीडियो में आप बने रहिए। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को आप अभी लाइक कर दीजिए, नहीं तो आगे आप वीडियो देखने में भूल जाएंगे। और आपके चैनल पहली बार आए हैं और ऐसे ही यूट्यूब लर्निंग और यूट्यूब ट्यूटोरियल संबंधी वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर नोटिफिकेशन में ऑल जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों, आप अपने चैनल का प्रमोशन करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको एक प्रोमो कोड देखने को मिल जाएगा। आप उस प्रोमो कोड का स्क्रीनशॉट लेकर मुझे इंस्टाग्राम पर सेंड कर दीजिएगा। अगर आप विनर होते तो फिर आपके चैनल किसी वीडियो का लिंक अपने कम्युनिटी टैब में शेयर कर दूंगा। So let's start the video. दोस्तों, आपने यूट्यूब पर बहुत सारे क्रिएटर को देखा और सुना होगा, वो हमेशा एक ही चीज़ कहते हैं कि यूट्यूब पर आपको रेगुलर वीडियो क्रिएट करना है। और जो भी यूट्यूब टिप्स देने वाले चैनल हैं आप देखे होंगे, वो रोजाना वीडियो अपलोड कर ही देते हैं, चाहे उनके वीडियो में कोई ट्यूटोरियल हो या ना हो। वो अभी चौबीस घंटा हुआ है नहीं कि एक वीडियो अपलोड कर दिए, मतलब वो वीडियो पर वीडियो लाते रहते हैं और उनका देखा देखी उनका सेम टू सेम कॉपी आप करते हैं, आप भी अपने चैनल पर रोजाना वीडियो लाते हैं। अगर आप इस तरह की गलती करते हैं तो फिर आपका कोई भी वीडियो वायरल नहीं होगा, आपके वीडियो पर व्यूज नहीं आए, क्योंकि आप एक नए क्रिएटर हैं, आप बिगिनर हैं। आप किसी भी बड़े यूट्यूबर का कॉपी करते हैं कि रोज़ एक बड़ा यूट्यूबर वीडियो लाता है, हम भी एक नया वीडियो लाएंगे, तो ऐसे आप कभी भी ग्रो नहीं कर पाएंगे। आपको अपना दिमाग लगाना होगा और सोचना है कि हम किस तरीके से वीडियो क्रिएट करें। आप एक नए क्रिएटर हैं तो आपको अपने वीडियो में अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देना है। आपको एक ऐसा कॉन्टेंट क्रिएट करना हो जो यूनिक हो और यूनिक होने के साथ ही काफ़ी अट्रैक्टिव हो, जिसे लोग पूरा देखना चाहते हैं। और आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो क्रिएट करने के चक्कर में पूरा का पूरा अपना कॉन्टेंट ही खराब कर लेते हैं। तो आप एक बेस्ट वीडियो बनाने की कोशिश करिए, खुद से बेस्ट वीडियो देने की कोशिश करिए, अच्छे से अच्छे वीडियो को स्क्रिप्ट करिए और स्क्रिप्ट करने के बाद अच्छे से वीडियो को रिकॉर्ड करिए और एडिट करिए। एडिट करने के बाद अच्छे से वीडियो का एसईओ करिए, थंबनेल अच्छे से लगा लीजिए, उसके बाद वीडियो को पब्लिक करिए। पब्लिक करने के बाद अब आपको मेन काम करना है, जो चीज़ आपको इस वीडियो में आगे दिखाने वाला हूं। तो ले चलते हैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर दिखाते हैं कि आप वीडियो अपलोड करने के बाद कौन सी गलती करते हैं जिसके कारण आपके वीडियो पर व्यूज नहीं आते हैं। और ये चीज़ अगर आप सुधार लेते हैं तो फिर आपके वीडियो पर 10-20 व्यूज या 50-60 व्यूज वाली जो समस्या है इसको आप दूर कर सकते हैं। तो ले चलते हैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर।
सो गाइस, आपको अपने चैनल के वाई टी स्टूडियो के अंदर लाए हैं और यहाँ पर जो चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ उसे देखने के बाद आप समझ पाएंगे कि आप वीडियो अपलोड करने के बाद कौन सी गलती करते हैं जिसके कारण आपके वीडियो पर कम व्यूज आते हैं या 10-20 व्यूज आने के बाद व्यूज आना बंद हो जाता है। तो आपको यहाँ पर कंटेंट में ले चलते हैं और कंटेंट में आप देख पाएंगे यहाँ पर मेरे चैनल के जो रिसेंट वीडियो है आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर थ्री डे अगो में एक वीडियो आपको देखने को मिलेगा, सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं। तो इस वीडियो को ही ले लेते हैं और यहाँ पर इस वीडियो के गो टू वीडियो एनालिटिक्स में जाते हैं और एनालिटिक्स में जाने के बाद आपको दिखाते हैं कि आप वीडियो अपलोड करने के बाद अपने वीडियो में कौन सी गलती करते हैं। देखिए यहाँ पर हम रीच में जाते हैं और रीच में जाने के बाद दोस्तों आपको अपने वीडियो का इंप्रेशन चेक करना है कि YouTube हमारे वीडियो का इंप्रेशन कितने लोगों के पास शो किया है। इंप्रेशन का मतलब होता है कि हमारे वीडियो का थंबनेल कितने लोगों को शो हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वीडियो का इंप्रेशन 12.9 के YouTube तीन दिन के अंदर सेंड किया है। यहाँ पर आपको चेक करना कि YouTube video का इंप्रेशन दे रहा है या नहीं दे रहा है। अगर वीडियो का इंप्रेशन YouTube नहीं दे रहा है तो फिर आपको आगे बताने वाला हूँ कि आपको अपने वीडियो में कौन-कौन सी सेटिंग्स करनी है, आपको अपने चैनल के अंदर कौन सी सेटिंग्स करनी है। यहाँ पर वीडियो अपलोड करने के दो दिन के बाद चेक करना है कि YouTube आपकी वीडियो का इंप्रेशन कितने लोगों के पास शो किया है। तो आप कुछ इस तरीके से चेक कर सकते हैं। आप इंप्रेशन पर क्लिक करिएगा और इंप्रेशन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर सिंस पब्लिक होगा तो आपको यहाँ पर सेवन डे में जाना है और उसके बाद आपको दिख जाएगा कि इस वीडियो का इंप्रेशन YouTube कितने लोगों के पास शो किया है। आप देख सकते हैं मेरे इस वीडियो का इंप्रेशन YouTube उनतीस मार्च को सिर्फ तेरह सौ छब्बीस लोगों के पास सेंड किया है। और जब मैंने वीडियो को अपलोड किया था यानी पब्लिक किया था तो उस समय यूट्यूब सत्ताईस मार्च को सात हज़ार छः सौ चौरासी लोगों के पास इसका इंप्रेशन दिया था। तो मेरे भी वीडियो का इंप्रेशन धीरे धीरे अब घटता जा रहा है। तो यहाँ पर मैं अपने वीडियो के अंदर एक ट्रिक लगाने वाला हूँ और मैं ट्रिक लगाता हूँ, उसके बाद धीरे धीरे मेरा वीडियो चलना शुरू हो जाता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप मेरे और भी दूसरे वीडियो को देख लीजिए, धीरे धीरे वीडियो पर व्यूज़ बढ़ते जाता है। आप देख पाएंगे आ, कोई भी ऐसा वीडियो नहीं है जिस पर आपको के में व्यूज़ नहीं देखने को मिलेगा। सारे वीडियो पर जो है ढाई हज़ार, तीन हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार ऐसे ही व्यूज़ देखने को मिलेंगे। यानी धीरे धीरे व्यूज़ बढ़ता जाता है, क्योंकि जैसे ही इंप्रेशन देना यूट्यूब बंद करता है मैं अपने वीडियो के अंदर वो ट्रिक लगा देता हूँ जो आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। तो गाइस, वीडियो पर कम व्यूज आने का जो मेन कारण है वो है वीडियो का इंप्रेशन। अगर लोगों के पास आपके वीडियो का थंबनेल ही नहीं शो होगा तो फिर लोग कैसे वीडियो को क्लिक करेंगे, कैसे वीडियो को देखेंगे। तो दोस्तों आपके वीडियो का इंप्रेशन कम आ रहा है तो आप फिर से वीडियो का एसईओ करिए। एसईओ कैसे करते हैं मैंने अपने चैनल पर पहले ही बताया हुआ है। आपको यहाँ आई बटन में इस वीडियो का लिंक दे देंगे, यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो का लिंक दे देंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आप सीख लीजिए कैसे वीडियो का एसईओ करेंगे। तो आपको सही तरीके से वीडियो का एसईओ करना है। एसईओ का पूरा नाम है सर्च इंजन ऑटोमेशन, और जो भी नए क्रिएटर है वीडियो का एसईओ करके ही अपने वीडियो को ग्रो कर सकते हैं। ठीक है, तो एसईओ के अंदर आपको वीडियो का टाइटल देना है, आपको एक सर्चेबल टाइटल देना है। आप सर्चेबल टाइटल कैसे सेलेक्ट करेंगे इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, आपको यहाँ आई बटन में इस वीडियो का लिंक देंगे या आपको डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो आपको वीडियो का फिर से टाइटल चेंज करना है। आप टाइटल चेंज करके इस वीडियो का सर्चेबल टाइटल दीजिए और Searchable Keyword वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड करें, क्योंकि जो आपने पहले टाइटल दिया था और डिस्क्रिप्शन में जो कीवर्ड ऐड किए थे और वीडियो में जो टैग ऐड किए थे वो टैग यूट्यूब पर रैंक नहीं किया है। अब आपको अपने वीडियो का टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन तीनों ही चेंज करना है। तीनों चेंज करने के बाद अब आपको यहाँ पर दिमाग लगाना है। जैसे कोई भी गाड़ी सेल्फ से स्टार्ट नहीं हो रही है तो आप देखेंगे उसे धक्का देना पड़ता है, उसे पुश करना पड़ता है। उसी तरीके से हमारा वीडियो यूट्यूब पर रैंक नहीं कर रहा है तो अब हमारे वीडियो को एक एक्स्ट्रा सपोर्ट चाहिए, एक एक्स्ट्रा फोर्स चाहिए जिससे हमारा वीडियो रैंक कर पाए। तो आप अलग अलग फ़ोन लीजिए और उस फ़ोन में अपने वीडियो का टाइटल लिखिए और टाइटल लिखकर वीडियो को सर्च करिए। अगर टाइटल से वीडियो सर्च में नहीं आता है तो फिर आप उस वीडियो का टाइटल और आप अपने चैनल का नेम लीजिए। और ये काम आपको अलग अलग फ़ोन में करना है जिसमें अलग अलग इंटरनेट कनेक्शन हो। और आप दो दिन तक कम से कम उस वीडियो को सर्च करके सौ बार देख लीजिए। उसके बाद देखिए कि वीडियो पर अच्छा खासा वॉच टाइम आ जाएगा और वीडियो पर कम से कम सौ डेढ़ सौ व्यूज भी आ जाएगा। उसके बाद वो वीडियो ऑटोमेटिक यूट्यूब पर रैंक करने लगेगा। अगर आप एक सर्चेबल टाइटल दिए होंगे और अच्छे से वीडियो का एसईओ किए होंगे, अगर फिर भी वो वीडियो रैंक नहीं करता है तो इसका मतलब है कि आप अच्छे से वीडियो का एसईओ नहीं कर रहे हैं, वीडियो का एक सर्चेबल टाइटल नहीं दे रहे हैं। दोस्तों इस तरीके से ही आप अपने नए चैनल को या आपके वीडियो पर व्यूज़ नहीं आते हैं ग्रो कर सकते हैं, व्यूज़ ला सकते हैं। आप ट्राई करके देखिए, ज़रूर आपके वीडियो पर व्यूज़ वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में आपको इतना ही बताना था। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इस ट्रिक को आप अपने वीडियो में फॉलो करेंगे। तो इस वीडियो को आप लाइक करके जाइएगा अगर आपने लाइक नहीं किया होगा, और आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Good bye.